नमस्ते दोस्तों, आज सुनेंगे सुभद्रा कुमारी चौहान के द्वारा लिखी हुई कहानी, एक्सीडेंट। छह बजने में छह मिनट। कुसुम ने जल्दी से चाय का प्याला रख दिया। वो एक ही घूंट पी पाई थी कि आकर देखा बरसाती में कार खड़ी थी, पर ड्राइवर का पता न था। उसने एक दो बार हॉर्न दिया, फिर बड़ी तेज़ी से वो मोटर लेकर चल दी। ड्राइवर एक मिनट के बाद आया। कुछ दूर तक कुसुम की कार धूल उड़ाकर चली जा रही थी। इधर से कुसुम की कार बहुत तेज़ी से जा रही थी, उधर से किसी और की गाड़ी ने रास्ता काटा। परिणाम यह हुआ कि चौरस्ते पर बिजली के खंभे से दोनों गाड़ियाँ टकराईं। दोनों ने बचने का प्रयत्न किया, परंतु निष्फल। कुसुम की कार के सामने का कांच टूट गया और सामने का कुछ हिस्सा भी टूट गया। कार और वह अपना वेग खोकर मुर्दे की तरह पड़ी रह गई। कुसुम के सिर और माथे पर चोट आई। दूसरी कार का मडगार्ड भर टूटा था, बाकी सब कुछ ठीक था। उस गाड़ी के दोनों व्यक्ति कार पर से उतरकर खड़े हो गए। एक पुरुष था, दूसरी स्त्री। कुसुम के चेहरे पर क्रोध का भाव था, पर पुरुष के चेहरे पर कौतूहल के साथ यह भाव था कि वह गलत रास्ते पर थी। उसने बचाना चाहा, फिर भी कुसुम ने कार लड़ा ही दी। कुसुम के सिर के बहते हुए खून को देखकर तुरंत ही पुरुष ने अपनी रुमाल उसके सिर पर कसकर बाँध दी, फिर नम्रता से बोला, आप मेरी कार में बैठ जाइए, डॉक्टर के घर से आपके सिर पर पट्टी बंधवाने के बाद आप जहाँ कहेंगे वहाँ पहुँचा दूँगा। खाक पहुँचा देंगे आप? कुसुम चिल्लाकर बोली, मुझे छह बजे कॉलेज पहुँचना था, वहाँ लोग मेरी प्रतीक्षा में होंगे। तो आप ही कुसुम देवी हैं? आपसे मिलकर बड़ी प्रसन्नता हुई, पुरुष ने कहा। जी हाँ, मैं ही कुसुम देवी हूँ, धन्यवाद। और आपकी तारीफ? शिष्टाचार के तौर पर कुसुम ने पूछा। पुरुष ने उत्तर दिया, मैं हूँ प्राणनाथ सहगल। कुसुम जैसे चौंक उठी। शराबी प्राणनाथ, दुराचारी प्राणनाथ। कुसुम ने आँखें उठाकर ध्यान से प्राणनाथ की ओर देखा। प्राणनाथ के विषय में तो उसने बहुत कुछ सुना है। या वही प्राणनाथ है या कोई और? कुसुम के चेहरे पर जैसे प्राणनाथ ने उसके अंदर वाले भावों को पढ़ लिया था। वह बोला, इस शहर में प्राणनाथ नाम का एक ही व्यक्ति है और वो समाज में बहुत ही बदनाम है। मैं वही हूँ। किंतु इस समय आपको डॉक्टर के घर तक मेरे साथ चलना ही होगा। आपका खून बहुत निकल चुका है। चलिए। कुसुम उसकी बातों का कोई उत्तर न देकर चुपचाप कार में जा बैठी। प्राणनाथ ने कुसुम को ले जाकर डॉक्टर के यहाँ पट्टी बंधवाई, फिर उसको घर छोड़ दिया। कुसुम उस दिन कॉलेज न जा सकी।
इस घटना के कुछ दिन बाद एक दिन शाम को कुसुम का भाई, जो उससे दो साल बड़ा था, बड़े गुस्से में आकर बोला, कुसुम, तुम बड़ी हो और समझदार भी। प्राणनाथ कितना बदनाम है ये तो तुम जानती ही हो। उसके साथ कार में बैठकर तुम्हें कहीं नहीं जाना चाहिए था। कुसुम ने कहा, पर भैया, जिस दिन मेरी मोटर लड़ गई थी, उसी दिन मैं उसके साथ कार में डॉक्टर के घर गई थी, और तो मैं कभी भी कहीं नहीं गई। खैर, इस बात का ध्यान रखना, उसके भाई ने कहा, और बात यूँ ही खत्म हो गई। पर संयोग की बात, उसके दूसरे ही दिन कुसुम अपनी कुछ सहेलियों के साथ पिकनिक पर गई। लौटते समय दूसरी लड़कियों को उनके मकानों पर उतार कर जब वह वापस आ रही थी तो ठीक प्राणनाथ के बंगले के सामने ही उसकी मोटर का पेट्रोल खत्म हो गया। कुसुम यह न जानती थी कि वह बंगला किसका है, उसके साथ कोई नौकर भी न था। लाचार होकर उसे उस बंगले वाले से सहायता लेनी ही पड़ी। इसी मतलब से वह फाटक के अंदर गई। सामने ही वर्दी लगाए एक चपरासी खड़ा था। अंदर से संगीत की ध्वनि आ रही थी। स्वर किसी स्त्री का था। कुसुम बंगले में इस प्रकार गई जैसे बंगले की स्वामिनी हो। चपरासी ने रोकने का साहस न किया। संगीत से उसने अनुमान लगाया कि अंदर औरतें होंगी, पर अंदर पहुंचकर उसने जो कुछ देखा उससे वह एकदम सहम सी गई। बहुत अच्छे ढंग से सजे हुए एक कमरे में एक तरफ़ प्राणनाथ बैठा शराब पीता हुआ एक अखबार पर नज़र दौड़ा रहा था और दूसरी ओर एक गायिका जो स्पष्ट रूप से गणिका थी, गा रही थी, कान्हा बाजूबंद खोल दे। कुसुम को देखकर गायिका कुछ सकपकाई। कुसुम ने पहले गायिका, फिर प्राणनाथ को देखा और ठिठक गई। प्राणनाथ ने भी कुसुम को देखा। वह खड़ा हो गया और बोला, कौन? आप हैं कुसुम देवी? आप यहाँ कैसे? फिर उसने तुरंत ही गायिका से कहा, बाहर के कमरे में जाकर बैठो, चपरासी से तांगे के लिए कह दो, आने पर चली जाना। और मनी बैग से दो दस दस रुपए के नोट निकालकर उसे दे दिए। गाने वाली सलाम करके चली गई। फिर कुसुम से बोला, आपको आज अचानक अपने घर में देखकर मुझे हर्ष भी है और दुख भी कुसुम देवी, पर अपने दुख सुख की बात एक तरफ रहकर मैं आपके हित के ख्याल से कहूँगा कि आज के बाद आप मेरे घर कभी ना आइएगा। समाज की दृष्टि में मैं बहुत बुरा आदमी हूँ और हूँ भी बुरा। प्रमाण तो आपको आते ही मिल ही गया होगा। इतना कह के वह जरा सा हंसा। इस हँसी की तह में जो प्रचंड विषाद छिपा था वह कुसुम से छिपा न रहा। पहली बार कुसुम को लगा जैसे प्राणनाथ सचमुच में बुरा आदमी नहीं है, पर वह बुरा बनने का प्रयत्न करता है। लोग उसकी बुराई करते हैं तो उसे जैसे संतोष होता है।
कुसुम बोली, मुझे ऐसा लगता है कि आप स्वभाव से बुरे नहीं हैं, पर जानबूझकर बुरे बनते हैं। मार्मिक दृष्टि से कुसुम की ओर देखते हुए प्राणनाथ बोला, मैं बुरा हूँ, आप मुझे अच्छा न समझिए। यदि आप मुझे बुरा न समझेंगी तो मुझे दुख होगा। अरे हाँ, यह तो बताइए, आपकी क्या खातिर की जाए? चाय लेंगी या शरबत? कुसुम ने कहा, मुझे कुछ नहीं चाहिए, अभी पिकनिक से खूब खा पी कर आ रही हूँ। हाँ, पर मेरी मोटर को शरबत चाहिए। प्राणनाथ ने उसी समय उसकी मोटर में पेट्रोल डलवा दिया। कुसुम कुछ कहना चाहती थी, पर संकोचवश बोल न सकी। अंत में बहुत हिम्मत करके उसने पूछ ही लिया, आप इन गाने वालियों को क्यों बुलाते हैं? क्या रेडियो नहीं है? रेडियो की ओर अंगुली उठाकर प्राणनाथ ने कहा, रेडियो तो है, इन्हें तो मैं सिर्फ़ बदनाम होने के लिए बुलाता हूँ और फिर सिर्फ़ उन्हीं गरीब स्त्रियों को बुलाता हूँ जिनका नाचना गाना ही पेशा है, जिनकी युवा अवस्था समाप्त हो चुकी है और रंग रूप बिगड़ गया है और जिन्हें भरपेट भोजन करने का और कोई चारा नहीं है। कुसुम ने पूछा, और शराब क्यों पीते हैं? अपने आप को मिटाने के लिए। रुपयों का और क्या करूँ? प्राणनाथ ने विरक्ति के साथ उत्तर दिया, मैं इन दोनों बातों को पसंद नहीं करती। आपके पास बहुत रुपए है तो मुझे दे दीजिए, मैं उनका सदव्यय करूँगी। अधिकार के स्वर में कुसुम बोल उठी। फिर आप ही आप शर्मा गई। उसे चाहने न चाहने का अधिकार ही क्या है? प्राणनाथ हंस पड़ा। वह बोला, आप नहीं चाहती तो ना होगा, पर मेरी चिंता क्यों करती हैं? मैं तो जानबूझकर मिट रहा हूँ और मिटने में ही मुझे संतोष होता है। आग्रह के साथ कुसुम ने पूछा, पर इसका कारण क्या है? कारण बहुत बड़ा है, मैं जल्द न बतला सकूँगा। आप घर जाइए, रात हो रही है, आपके घर वाले चिंतित होंगे। कहते हुए स्वयं प्राणनाथ ने दरवाजे का पर्दा हटा दिया। कुसुम बाहर निकली, प्राणनाथ भी आया। कुसुम की कार बरसाती में ही खड़ी थी। इस कृपा के लिए धन्यवाद कुसुम देवी, प्राणनाथ ने कहा। मैं आपसे फिर मिलूँगी, कहते हुए कुसुम ने मोटर चला दी। घर पहुंचकर कुसुम कई दिनों तक सोचती रही। उसे प्राणनाथ जितना बदनाम था, उतना बुरा न जान पड़ा। बात व्यवहार में वह बिल्कुल भद्र पुरुष था। उसकी बुराई करने वालों से प्राणनाथ ही उसे सबसे अधिक शिष्ट जान पड़ा। कुसुम सोच रही थी, कोई ना कोई बात है, इसके जीवन में कोई ऐसी घटना घटी है जिससे वह बहुत दुखी होकर ही अपने आप को इस प्रकार मिटा रहा है, बदनाम कर रहा है। कुसुम ने सोचा मैं उससे पूछूँगी ज़रूर। एक दिन शाम को कुसुम जब घूमने निकली तो उसकी मोटर अपने आप जैसे प्राणनाथ के बंगले की ओर मुड़ गई। बाहर चपरासी बैठा था। कुसुम को देखते ही दौड़कर उसने साहब को खबर दी। प्राणनाथ बाहर आ गया। कुसुम को देखते ही उसके मुरझाए हुए चेहरे पर कांति सी आ गई। वह बोला, आइए अच्छा हुआ आप आ गई। उस दिन मुझसे दो बातें न करवाने का वचन ले गई थी। उस दिन से मैंने वो दोनों बातें नहीं की, किंतु उन दोनों बातों के सहारे मेरी संध्या कट जाती थी। अब तो शाम बड़ी लंबी जान पड़ती है। बैठे बैठे अपने कृत्यों पर बिसुरने के सिवाय और कुछ अतिरिक्त रह ही नहीं जाता। मैं किसी के घर आता जाता भी नहीं। आपसे उन्हीं दोनों बातों की पुनरावृत्ति की आज्ञा चाहता हूँ। कुसुम हर्ष से उछल पड़ी। उसने कहा, सच? उस दिन से आपने शराब नहीं छुई और न ही किसी को बुलाया? धन्यवाद, आपने मेरे अनुरोध की रक्षा की है। अब आप फ़िक्र न कीजिए, आपकी शाम भारी न जाएगी, मैं उसे हल्की बनाने का प्रयत्न करूँगी। इसके लिए आपको धन्यवाद, पर आज भी तो आप किसी पिकनिक से नहीं आ रही हैं। नहीं नहीं, चाय पीऊँगी मैं, बनवाइए। प्राणनाथ ने रसोइये को बुलाकर चाय बनाने को कहा। कुसुम कुछ सोच कर बोली हाँ मैं आपसे वह कारण पूछना चाहती हूँ। यदि आपको कोई विशेष कष्ट न हो तो बताइए कि आपने अपने ऊपर इतना अत्याचार क्यों किया है? बुरे न होकर भी बुरे क्यों बन रहे हैं? दुराचारी न होकर भी अपने आप को दुराचारी साबित कर रहे हैं? इसकी एक कहानी है कुसुम देवी। एक दीर्घ निश्वास के साथ प्राणनाथ ने कहा, मैंने एक स्त्री का जीवन बर्बाद किया है और बर्बाद करने के बाद अपनी ज़िम्मेदारी भी नहीं समझी। उस पर व्यर्थ संदेह किया, उसे सताया और बड़े ही नाजुक समय में उसकी ओर से इतना उदासीन रहा, उसकी बातों को ठुकराया कि शायद वह गली गली टुकड़े मांगने तक को विवश हो गई हो। इसके बाद एक घटना ने मेरे पूरे संदेह को दूर कर दिया। मैंने अपनी गलती समझी और जाना कि वह बिल्कुल निर्दोष है। उसके साथ मैंने बड़ा अन्याय किया है। मैं उससे क्षमा मांगने के लिए गया, उसे लाने के लिए गया, किंतु तब तक उसका वहाँ कहीं पता न था। कहीं भी पता न लगा। न जाने वह कहाँ चली गई। इस ख्याल से भी मैं बहुत सी औरतों के यहाँ गया हूँ कि न जाने कहाँ, किस अवस्था में मुझे रुक्मिणी मिल जाए। मैं उसका अपराधी हूँ, कम से कम उससे क्षमा तो मांग सकूँगा। कुसुम ने कहा, बस बहुत हो चुका। आपने अपने ऊपर काफ़ी अत्याचार किया है, अब आप यह न कर सकेंगे। आपने एक स्त्री के साथ अत्याचार किया है, कष्ट मुझे भी हुआ, पर आप अब जो अपने ऊपर अत्याचार करते हैं उससे भी मुझे बहुत कष्ट होता है। अच्छा, मैं आपको कल अपने घर चाय के लिए निमंत्रित करती हूँ, शाम को पाँच बजे। आप खुद आ जाएँगे या कार भेजनी पड़ेगी? वैसे तो मैं आ जाऊँगा, पर आपके घर वाले इस बात को न पसंद करेंगे। मेरा आना उन्हें अच्छा न लगेगा। मेरे घर में कोई भी आपके खिलाफ नहीं है, कुसुम ने दृढ़ता के साथ कहा। हाँ, मेरे भैया जरा ऐसा वैसा कुछ कह रहे थे, पर मैंने उन्हें समझा दिया। सभी आपसे मिलना चाहते हैं। आएँगे ना आप? जी हाँ, आऊँगा। ठीक पाँच बजे। ठीक है, ठीक पाँच बजे।
दूसरे दिन कुसुम ने चाय के लिए बड़ी तैयारियाँ की। बहुत तरह की मिठाइयाँ और फल इत्यादि मंगवाए। कुसुम को पहले तो प्राणनाथ पर तरस आता था, अब वह उससे कुछ प्रेम करने लगी थी। उसने अपनी कुछ सहेलियों को भी बुलाया था। कुसुम अपनी सहेलियों के साथ अनेक बार प्राणनाथ की चर्चा सुन चुकी थी। वे सब प्राणनाथ के नाम से घृणा का भाव व्यक्त करती थी। कुसुम उन्हें दिखाना चाहती थी कि जिस प्राणनाथ को वे शराबी, बदमाश और वासना का कीट समझती हैं, वास्तव में प्राणनाथ वैसा नहीं है। उसने निश्चय किया कि पहले वह प्राणनाथ का परिचय किसी को न देगी, उसके बारे में सबकी राय जान लेगी, तभी वह बताएगी कि यह आदमी कौन है। उसका भाई घर में नहीं था। बूढ़े पिता बच्चों की इस पार्टी में शामिल होने वाले नहीं थे। कुसुम ही थी जो कुछ थी, और उसकी माँ और उसकी सहेलियाँ थीं। उसकी सहेलियाँ पहले ही आ चुकी थीं। प्राणनाथ ठीक पाँच बजे आ गया। प्राणनाथ बहुत गोरा, देखने में सुंदर था। कुछ देर इधर उधर की बात करने के बाद कुसुम ने अपनी परिचारिका भामा को चाय लाने के लिए कहा। कुसुम देख रही थी कि उसकी सहेलियों में से कोई भी प्राणनाथ से जंगली जानवर या हवा की तरह नहीं डरती, किंतु खुलकर स्नेह से उससे बातचीत कर रही है। एक दो ने चुपके से पूछा भी कि यह कौन है। कुसुम ने कहा, मेरे दूर के रिश्ते के भाई होते हैं। इसी समय भामा चाय लेकर आ गई। एक सुंदर सी ट्रे में उसने चायदानी और प्याले वगैरह सजा रखे थे। मेज के बहुत करीब वो पहुँच भी न पाई थी कि एकाएक उसकी दृष्टि प्राणनाथ पर और प्राणनाथ की दृष्टि भामा पर पड़ी। एक क्षण तक दोनों ने एक दूसरे को देखा। अचानक भामा जैसे कांप उठी। उसके हाथ से ट्रे छूटकर धरती पर गिर पड़ी। चायदानी उसके पैरों के पास गिरकर फूट गई। प्याले दूर दूर तक कमरे में बिखर गए। भामा निर्जीव सी वहीं धरती पर बैठ गई। प्राणनाथ के मुंह से एक चीख सी निकल पड़ी, रुक्मिणी! और वे सब अपनी अपनी कुर्सी छोड़कर निर्जीव सी पड़ी हुई भामा की परिचर्या में लग गए। इस कहानी को सुनने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। दोस्तों, ऐसी और भी कहानियाँ सुनने के लिए मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल आइकन प्रेस करें ताकि मेरे द्वारा अपलोड की हुई सभी कहानियों का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। जल्द मिलूंगी एक नई कहानी के साथ। नमस्कार।